हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं JSW STEEL के बारे में। इस कंपनी को लेकर एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ चुकी है सामने, जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। JSW STEEL एक और बड़ी कंपनी के अंदर हिस्सेदारी खरीदने जा रही है और इसी खबर के चलते कंपनी के शेयर में यहाँ पर एक अच्छी तेज़ी बन सकती है। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। सबसे पहले खबर क्या निकल के आ रही है, इसको थोड़ा डिटेल में एनालाइज करें तो JSW STEEL steel sector की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। कंपनी यहाँ पर से बाय कर सकती है national steel and agro company को, और ये जो यहाँ पर से कंपनी को एक्वायर करने की जो प्रोसेस है वो यहाँ पर से स्टार्ट हो चुकी है। आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पर से आ, इनका यहाँ पर एक एंटिटी है जिसका यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो सब्सिडरी कंपनी है JSW STEEL की, जो यहाँ पर से ये कंपनी इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के तहत गुजर रही है। मतलब कंपनी यहाँ पर से बैंक करप्ट होने के आई है और कंपनी यहाँ पर से अभी अपने ऑपरेशंस भी धीरे धीरे क्लोज कर रही है। कंपनी के जो भी एसेट्स है उसको गवर्नमेंट एंड बैंक्स यहाँ पर बेच देगी। तो ये जो यहाँ पर से हिस्सेदारी है वो JSW खरीद सकती है। इसके ऊपर इन्होंने यहाँ पर एक्वायर करने के ऊपर कुछ बड़ी अनाउंसमेंट भी की है जो आप लोगों को यहाँ पर सामने देखने को मिल रही है। अभी यहाँ पर से ये जो यहाँ पर एक्विजिशन है वो कितने रुपए में हो सकती है, तो 400 करोड़ रुपीस से लेकर 425 करोड़ रुपीस के बीच में यहाँ पर से ये पूरी की पूरी एक्विजिशन हो सकती है। ऐसा यहाँ पर से अभी रिपोर्ट्स के द्वारा खबर निकल के आ रही है। कुछ यहाँ पर से एजेंसी होती है जिसके द्वारा रिपोर्ट्स के द्वारा खबर निकल के आ रही है, ठीक है। आप लोगों को आप लोगों को एक और चीज़ बता देता हूँ, ये जो यहाँ पर से एक्विजिशन हो जाता है तो JSW STEEL के यहाँ पर से जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है थोड़ी और इंक्रीज हो जाएगी और इसका यहाँ पर से बिजनेस है वो और ज़्यादा अच्छे तरीके से डाइवर्सिफाई हो जाएगा। तो स्टील सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी ये कंपनी भाई तहलका मचा रही है JSW STEEL. अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं JSW STEEL इस कंपनी के अंदर करना क्या चाहिए यार। कंपनी यहाँ पर से फंडामेंटली देखने जाए तो यार बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रोथ दिखा रही है। आप लोग देखोगे तो यार कंपनी के शेयर में यहाँ पर से एक का समय पर एक बहुत ही बड़ी तेज़ी आई, ठीक है। तेज़ी आने के बाद कंपनी का शेयर हाई लगाया, उसके बाद ये कंपनी के शेयर में लोअर लॉस लगने चालू हुए, उसके बाद फिर से तेज़ी आई, फिर से कंपनी का शेयर नीचे गिरा, उसके बाद ये पूरा पैटर्न है ना वो चल रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पर से आप लोग देखने जाओ तो यार कंपनी के शेयर में यहाँ पर सात सौ रुपये का एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस जोन देखने को मिलता है, जहाँ पर कंपनी के शेयर ने अभी यहाँ पर से रिसेंटली भी एक बहुत ही बड़ा रिजेक्शन जोन दिखाया था और आज से पहले भी ये कंपनी का शेयर सात सौ रुपये के अराउंड के लेवल्स के ऊपर रिजेक्शन दिखा रहा था। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो कंपनी ने सात सौ रुपये पर सपोर्ट भी बनाया था। तो अभी यहाँ पर से क्या सीन है, कंपनी का शेयर जैसे ही सात सौ रुपये का जो लेवल है वो फिर से क्रॉस करता है, फर्दर ये कंपनी के शेयर में एक अच्छी तेजी बन सकती है और ये कंपनी का यहाँ पर से हो सकता है लाइफ टाइम हाई लेवल है वो भी क्रॉस करके उससे ऊपर कंपनी का शेयर भागता हुआ देखने को मिले। तो करना क्या चाहिए, जो लोग इन्वेस्टेड है वो इस कंपनी के शेयर को भाई होल्ड करके रखना, पेशेंटली वेट करना पड़ेगा इस कंपनी के अंदर। ये कंपनी यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए स्टील सेक्टर की सबसे बढ़िया कंपनी है। टाटा स्टील वैसे यार ग्रोथ के लिए अच्छी है, पर ये कंपनी को भी आप लोग इग्नोर मत करना, सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है, ठीक है।
इसके साथ साथ यहाँ पर हम बात करें एक एक और चीज़ आप लोगों को ज़रूर से ध्यान में रखनी है JSW STEEL के अंदर चलो फर्दर गिरावट आती है कंपनी के शेयर में, हैवी सेलिंग आती है तो कहाँ पर सपोर्ट बन सकता है, तो छः सौ रुपये का यहाँ पर लेवल है जहाँ पर आप लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करके चल सकते हो, वहाँ पर कंपनी का शेयर एक अच्छा सपोर्ट दिखा सकता है, ठीक है। तो यार सपोर्ट पर खरीदारी करना है, ऊपर की साइड यहाँ पर बिकवाली करनी है सात सौ रुपये के अराउंड तो भी करके चल सकते हो, ईजीली आप लोगों को यहाँ पर शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बन सकता है। तो ये ट्रिक आप लोग ज़रूर से अपनाना, ठीक है। तो यार ये एक यहाँ पर क्विक अपडेट था, बाकी आप लोगों को इस कंपनी के ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, आप लोगों के लिए मैं डिटेल वीडियो भी बना कर दे दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही, गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ऑल पर कर देना।